Hello friends, welcome back to channel. आज हम लोग पढ़ेंगे यूपी tgt art के लिए ugcnet CNET art के लिए। आज हम बंगाली शैली में विनोद बिहारी मुखर्जी के बारे में पढ़ेंगे। इनका जन्म 1904 ईस्वी में हुआ और मृत्यु 1980 ईस्वी में। विनोद बिहारी मुखर्जी नंदलाल बोस व असित कुमार हलदार के प्रिय शिष्य थे। उन्होंने चीनी, जापानी तथा पश्चिमी शैलियों का गंभीर अध्ययन किया था। भारतीय कला परंपरा में विनोद मुखर्जी का बहुत योगदान रहा है। उन्होंने कला को बंगाल शैली की भावुकता से बाहर निकाला और साहित्यिक विषयों का प्रभुत्व हटाकर कला के विरुद्ध चित्रात्मक तत्वों, रेखा, रंग, रूप, टेक्सचर आदि को महत्व दिया है। उनकी कला में विविधता है। भित्ति चित्र, कोलाज, वुडकट तथा कैलीग्राफी सभी प्रकार का कार्य मुखर्जी ने किया। उनकी कला भारत की आधुनिक चित्रकला के विकास की वह कड़ी है जिसमें उसे ऐसी स्वायत्त प्रदान की जिसका आज वह सुख भोग रही है। उन्होंने अतीत को नज़रअंदाज नहीं किया, वरना उसके महत्वपूर्ण पक्षों को नए युग के संदर्भ में प्रस्तुत किया। चित्रकार कला शिक्षक, टिप्पणीकार एवं आलोचक के रूप में मुखर्जी का बहुत योगदान है। उनकी प्रसिद्ध कृतियों में जंगल, पुल, मंदिर का घंटा एवं मध्यकालीन हिंदी संत, गली में चलते फिरते लोग, बालक वृद्ध, केश विन्यास, सामान्य व्यक्ति, नेपाली दृश्यांकन, बाग में चहलकदमी आदि है। आगे हम पढ़ेंगे फेमस पेंटर के, जिनका नाम था Ram Kinkar Baij. इनका जन्म 1910 ईस्वी में और मृत्यु 1980 ईस्वी में हुई। शांति निकेतन में किंकरदा नाम से प्रसिद्ध किंकर Ram Kinkar Baij का जन्म सन 1910 में बंगाल राज्य में बांकुरा शहर के पास जुग्गीपाड़ा गांव में हुआ था। बैज प्रधानता मूर्तिकार थे। सीमेंट व प्लास्टर तथा पत्थर से उन्होंने अनेक मूर्तियां बनाई हैं। प्रायः प्रफुल्ल जीवनी शक्ति से भरपूर एवं विकासशील जीवन के विषयों को ही उन्होंने मूर्तिमान किया है। वह मूर्तिकार के साथ साथ अच्छे चित्रकार भी थे। आरंभ में उन्होंने लघु चित्र की रचना की, किंतु शीघ्र ही तैल रंगों को अपना लिया और विविध प्रयोग किए। व्यक्ति चित्र, डिजाइन, भवन, लताएं एवं प्राकृतिक दृश्य आदि समस्त प्रकार का उन्होंने चित्रण किया है। मुख्यतः दृश्य चित्रों में विस्तार, वातावरण एवं ढांचों की स्थूलता को प्रभावशाली रूप में प्रस्तुत किया। Ram Kinkar Baij ने दैनिक जीवन को तुलिका रेखा चित्रों के माध्यम से चित्रित किया है। राम किंकर का जल रंगों का कार्य विनोद बिहारी मुखर्जी से मिलता जुलता है।
उनका चित्रकला व मूर्तिकला का समस्त कार्य प्रकृति के बहुत करीब है। मानव कृतियों में वे गति पर विशेष ध्यान देते थे। संयोजन में स्थितियों एवं मुद्राओं का और उन्हें वे जीवन के स्पंदन के साथ लयात्मक रूप में चित्रित करते थे। उनके अधिकतर चित्रों में प्रभाववादियों के प्रकाश से जान के अंतराल चित्रों में प्रभाववादियों के प्रकाश से जन के अंतराल, वनवादियों के तल व पारदर्शिता एवं पूर्वी देशों की लिपि की जीवंत का सुंदर समन्वय दिखाई देता है। उनके चित्रों मूर्तियों की रचना में सुजता, स्थल परिवार, अनाज की औसाई, कन्या तथा कुत्ता आदि विशेष प्रसिद्ध है। इसके आगे हम पढ़ेंगे Kanu Desai के बारे में। गुजरात के प्रसिद्ध कलाकार Kanu Desai का जन्म 1907 ईस्वी में हुआ। देसाई की कला शिक्षा शांति निकेतन में हुई। उन्होंने नंदलाल बोस के शिष्य होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। उन्हें नंदलाल बोस के शिष्य होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। वह गुजरात विद्यापीठ के कला के प्राध्यापक रहे। वह राष्ट्रभक्त कलाकार थे। उन्होंने परंपरावादी शैली के चित्र सृजन किया, जिसमें रेखा का सौंदर्य देखते ही बनता है। प्रायः राधा कृष्ण, मीरा, उत्सव, त्योहार एवं श्रृंगारिक प्रसंगों से संबंधित चित्र अधिक बनाए। Kanu Desai चलचित्र जगत से भी संबंधित रहे हैं और विविध उत्तम फिल्मों में कला निर्देशन किया। इसमें रागराज, बैजू बावर एवं झनक झनक पायल बाजे आदि विशेष विख्यात हैं। इन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। उनके चित्र प्रायः तीन प्रकार के बने हैं। पहला रंगचित्र, दूसरा रेखा चित्र, तीसरा छाया चित्र और रंगचित्र। चित्रों में राधा कृष्ण, मीरा, भारत माता, कट सावित्री एवं अर्चना आदि है। इसके आगे हम पढ़ेंगे Sudhir Ranjan Khastageer के बारे में। इनका जन्म 1907 ईस्वी में और मृत्यु 1974 ईस्वी में हुई। Sudhir Ranjan Khastageer के चित्र जीवन में हर्षोल्लास से प्रभावित संबंधित हैं। उन्हें लोक जीवन का चित्रकार कहा गया है। उनके चित्रों में काम गाग की तरह तुलिका घातों का प्रयोग लयात्मक पद्धति से हुआ है, जिसमें चित्रों में अपूर्व गतिशीलता का अनुभव होता है। उन्होंने तैल, जल, पेस्टल एवं पोस्टर सभी प्रकार के माध्यमों में चित्रण कार्य किया है। माँ और शिशु उनका सर्वोत्तम चित्र है। इसके अतिरिक्त नग्न, लय, नृत्यात्मक, गुरुदेव, बापू आदि चित्र हैं। खस्तगीर की कला में जीवन का यथार्थ मिलता है, जैसे बुद्ध, माँ, नर्तकी, पूजा, यात्रा, तालाब से वापसी, अधिक अन्न उपजाओ, तूफान में यात्रा आदि। श्रमिकों और जनसाधारणों से भी उनकी कला के विषय जुड़े हैं। श्रमिकों यानी लेबर से रिलेटेड।
So friends, हम लोग प्रिपेयर कर रहे थे यूपी tgt art के लिए। Friends, like this video, share with your friends and subscribe the channel. Thanks for watching us.